अब गंगापर सिटी में सटवामना कमेटी आई भी है जो करोली में गंगापर सिटी में भी कल राम रंभी पर शुब्यातरा निकलने वाली है क्या कहना जाएंगे सब आप सवाई सिंग जी है प्रदेश अद्यफ है FDCA प्रदेश अध्यफ है आप प्रदेश अध्यफ है सवाई सिंग जी आप इसी राहूल साभ है आप रितायट जज है और वाइस प्रेसिडेंट है अभी FDCA के आप जितेंध सिंगी है अच्छी बादिये करोली के यह है आप जैपूर से अभी टीम के साथ आएं आप अब अक् सब्सक्राइब करोली में एक दुल्भाग्य वस ऐसी घटना हुई जो बूरे प्रदेश पर इसका बड़ा प्रभाव पड़ा हुआ भर्म के नाम पर जो इस तरह के जुलस निकले हैं, हमारा निवेदन है को उसको ऐसी धार्मिक रखें जिससे प्रेम बढ़े हैってる है, धार्मिक जुलसों से अगर किसी तरह का भेदभाव बढ़ता है तो धार्मिक जुलस नहीं है प्रेम बढ़ना चाहिए और जुलुस की मर्यादा फिर जिस तरह से होनी चाहिए अपने यहां सद्भाव की जो मर्यादा हमेशा रही है ऐसी रहनी चाहिए मारा तो एक निवेदन है आयोजकों से जनता से कि धर्म के नाम पर नफरत को स्विकार नहीं करें पहली चीज़ और सारे समाजों की एकता हमारे समाजों की एकता हमेशा बनी रही है वो एकता बनाए रखनी है सद्भाव जो बना रहा है भाई चारा बना रहा है वो भाई चारा सद्भाव बना रहना चाहिए आज आप देखिए करोली में जिस तरह का हुआ उससे किसको फाइदा हुआ है सबको नुकसान हुआ है गरीब मजदूर से लेकर दुकानदार से लेकर जो भी आम आदमी है वो पिछले नौ दिन से दस दिन से कितना परेशान हो रहा है और समाज में लकीरे खिच जाती है तो इन लकीरों को मिटाना है सब्धाव समीती का जो प्रदेश सिस्तर की है तो आगे भी हमें सूचना मिली हिंडॉन की सूचना मिली हिंडॉन भी हम गए महा के भी HDM साथ ने और रिप्टी SP ने हमको आस्वासन दिया ग्रामिन लोग भी थे हिंडॉन के लोग भी थे उन्होंने भी बड़ा आस्वासन दिया करोली के लोगों ने भी करोली के कलक्ट साब ने SP साब ने भी ये आस्वासन हमको दिया कि भविश्य में किसी तरह की ऐसी बात नहीं होगी और हम ये कौसिस करेंगे सब समाजों को एक साथ बैठाएं मिलाएं बातचीत बढ़ाएं उनका समाद बढ़े और सद्भाव आगे बढ़ें ये हमको आस्वासन करोली से भी मिला है हिंडॉन से मिला है हमारी गुजारिस है कि यहां का गंगापुर का जो समाज है जो सिक्सित समाज है बौदिक समाज है मेडिया कर्मी है इस सद्भाव को बढ़ाएं प्रेम को बढ़ाएं भाईचारे को बढ़ाएं और ये गंगाजमनी तहजीब हमारी जो हमेशा रही है उसी से समाज ठीक तरह से रहा है इन दंगों से और दूसरी तरह की हरकतों से नफरत से समाज में सिवाए बिगाण के और कुछ सुधार नहीं होता है इसलिए चंद कुछ लोगों के मस्तिक्स में कोई विकार आ रहे है तो उन विकारों को भी हम सब मिलकर उन विकारों को भी दूर करें और वो भी एक अच्छे इंसान अच्छे नागरिक बने ये हमारी मुझारी से आफरों को भूब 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 सर जैसे हमारे पुराने आपने कहा था कि गंगा जम्मी तेहजीब पे जो चलता है मामला तो बुजूर्ग जो थे सीनियर है आज से पचास पचास साल से उपर की जितने है बुजूर्ग है तो वो तो उसी तेहजीब पे चल रहे है पर जो नया यूवा है उसमें कहीं ना कहीं बिक्रती कहां से आती है इस चीज को तो माइन डारे पर टोटा और यह डाले गए हैं तो कुछ उन स्वार्थी लोगों ने शैद डाले हैं जिनके राजनेतिक हित होंगे या दूसरे हित होंगे तो उन लोगों ने डाले हैं तो उन यूवकों को भी समझना चाहिए आज उनके सामने बहुत बड़ी चुनोतिया है रोजगार की चुनोति सामाजी के एकता से राष्टी एकता रह सकती है सामाजी के एकता नहीं रहेगी राष्टी एकता नहीं रह सकती है उन नौजवान आज का बहुत ठीक है कि उनमें विज्यान की बहुत समझ है उस विज्यान का उप्योग वो सामाजी के एकता के लिए भाईचारे के लिए वो यूवक समाज के लिए और खुद के लिए अच्छे से अच्छा उप्यों की साबित हो तरही कुछ हो सकता है यूवक बात कुछ कर सकते हैं लेकिन यूवकों को भ्रहमित कर रखा है आए है तरह करोली जाके आया है वहां लोगों से भी मिले हारजा गटना इस्तन था मालती रहे सद्भाव रहे समाज के आपने देखा कि करोली में जो नागरिक आये थे वो भी चाहते हैं वो भी चाहते हैं सब अधिक संख्यक लोग तो इन सारी चीज़ों को बहुत बुरत मानते हैं और यहां तक कि सिवा नुक्सान को और इनसे कुछ फाइदा नहीं हुआ लेकिन चंद जो जिनको भ्रहमित किया गया है वो उन्होंने ये काम किया है महां के पुलिस प्रसासन ने हमको पुरा अस्वासन दिया बहुत अच्छे ढंसे बात चीत हुई उन्होंने कहा कि यह बात हुई उस समय हमारी प्लिस फोर्स कई जगे बटी हुई थी मेले में ब घटना है हुई लेकिन बाद में नियंटरंड किया गया और अब तो शांती है वहां हम लोगों ने जगह देखी दुकाने जली हैं बड़ी संख्या में दुकाने जली हैं ये तो सही नुकसान भी प्रेमाने पर हुआ है ये सोचना चाहिए जन्होंने नुक्सान किया उनको सब लोगों को और मैं हम लोग सोचते हैं कि निश्चित रूप से बाद में उन्होंने सोचा होगा कि हमसे यह क्या प्राद हुआ है लेकिन भाववेस में शैद किया होगा उनके सिखावन जिस तरह की दिमाग में उनके कारण निश्चान शैद किया होगा वी चीजे है उसराज रेता हो सकता है बाते डाल दियों उनके दिमाग में वह होगा अब यहाँ कल के लिए सुचरा है गंगापुर में रैली जिलूस रैली जिलूस निकले साथ लेकिन रैली जिलूस समाज को जोड़ने वाली होनी चाहिए स्वार्थ तत्व हैं वो ऐसा ऐसे विकार डाल देते हैं उसके कारण से वह इस तरह की घटाए होती है उससे उन्ड यूकुल का भी नुक्सान उनका गवर से भी खराब है समाज में तो जो घटित होता है हम सब लोग देखते ही हैं भूगता है पूरा समाज बात चल रही है कि वहां का जो फिर्शासन ने कई ने कई उसका फेली और है वीडिया में भी यह बात चर्चा में है खास्तार से एस्पी के रवईये को लेकर लोग जो है अलग-अलग बाते हैं कह रहे हैं आप भी वहाँ एस्पी से मिले हैं और आपकी दोकल जो लोग है उनसे भी मुलाफ़त है कैसा लगा आपको लग क्या कहना है लेकिन दूसरी बात ही है कि जो देश का माहौल चल रहा है ना वो ना दूसरी तो हो चुपा है कि लोग इस बात पर आमादा हैं कि हम भूगे मर जाएं ले चाहे हम बेरो या रहले हम को नौकली की दिरुवत नहीं है लेकिन एक वर्ट को ठीक कर दिया जाए इस देश के को है है ना और कुछ नहीं चाहिए हैं तो ऐसे माहौल और यह कौन कर रहा है यह सरकार कर रहे है जो है अगर सब्सक्राइब हो जाया गए संद्रेश कर दिए है तो फिर लोगों को तो कि लिए क्या है अ अ यह बहुत बड़ी बात है लेकिन राजिस्थान का माहौल कुछ अलग यहां बो सरकार दूसी पार्टी तो राइस्ताम की सदकार में बैठे लोग जियो साथकी लोग है यह वो अलग तरीके से सोचते हैं लेकिन जो आपने सवाल पूछा वो उस मैं मैं उसको अलग तरीके से जहता हूं, जैसा की लोग कहते हैं, कलेक्टर ये कह रहा है कि हमने जो भी राइस्तान सरकार की गाइडलाइन से हैं, जुन उसकी, रैली की, वो सारी की सारी हमने पालना की है, और मैंने जो परुम्शन दिया है, वो वैसे ही दिया है, और डीजे नह करने जाये, हलेवले की, कोई, कोई नारे नहीं लगाएजए ही, और उसका रूट जो तेह होगा, उसी पर सही जाये, फिर इजाये हैğ, लेकिन हमारी बात मानी ही नहींगे, गलेकर कहता है, तो तो विस की बात मानी जा लीका है? करल मैं यह मांगता हूं और की कर्ड़क्टर का काम केवल एक आदेश चारी करना है उसकी पालना करती है पुलिस तो यह सीधी सीधी जिम्मेदारी जो पुलिस किया ती है के सारस्में पिलुस प्यलियर रही है बिल्कुर और एस्पी वासिटिंग दियर जब यह करक्टर ने क कहा कि नहीं हमने कुछ किया नहीं किया कोई यह तो हम क्या माना इसके लिए तो मतलब बजा अज भी ही नहीं बल्कि उस मोके पर भी थे जहां दंगा हुआ आप जनी हुई ऐसे वीडियो हमने देख लेकिन हम यह देख रहे हैं कि पुलिस द्रुए नमुग दर्सक बनी दे प्रशा संगने मानता मैं पुलिस की मांगता या तो सर फ्रैंप पुलिस की संदेपता कही है या नाकारीगरी कही है उच्छ भी कह सकते है अखरेकर क्यों मजबूरी नहीं कि वहां पर वगुआधरी अकियार भी रह रहे है हैं मस्जिद के ऑपर चटके जेंडर रहराने के और पुलिस के आपकों के सामने दुकाने दिला ही जा रही है। भी यूपी का बताया जाता है। प्रियास के आप किसी जगे का। जिकंद्री जी आप भी इस डेलिगेशन का हिस्सा थी जैपूर से आप आए हैं। आप करॉली के रहने वाले ऐखास बात है जैपुरश्फट हुए हैं। आपकी काफी करॉली में चीज़ें हैं। अब जो आप देखकर आए हैं कैसा लग रहा है करोली आपको जैसा करोली छोड़के गई थे देखें इसका है कि एक दिन में कोई घटना घटनी होती है करोली में इस तरह के हैं जो सालों से इस प्रियास में लगे हुए थे कभी किसी तरह से करोली का माहूल बेंगे उसमें उनका अब्यक्तिकात स्वार्थ हो सकता है उनकी विचारदारा इसी हो सकती है कि जिसका काम ही यह हो कि कैसे बाप इंदू मुस्लिम का दंगा करवा दें और राजमीती भी इसमें कुछ हो सकती है एंबेले बनने की बनाने के और इस तरह ही तो यह बहुत पहले से एक अंदर अंदर चल रहा था यह सारी चाहिए और कहीना कहीं इस गटना के पीछे अप आपको डीजे बजाया नहीं की तो आपने डीजे बजाया और वहां कापी रुके वो रोग जब की और जगे से वो तेजी से निकल गए लेकिन वो जगे पर रोक करके उन्होंने नारे लगाए है नारे जो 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 पर मेरा मानना यह है कि उनकी इन सारी हरकतों के थोड़ा सा धेरिये दूसरे पक्ष को भी रखना से यह था जैसे कि उनको बढ़ावा नहीं मिले धेरिये तूटने से क्या हुआ कि उनको बढ़ावा उनकी जो इच्छा है करोली के समाज को जनता को बाटने की वो उससे उलता उनकी पूरी हो गए यानि कि प्री पुदान करोली में जितना हिंदू और मुसल्मान में आपस में लगाव और दोस्ती और प्रे में उतना सायद ही आपको कहीं मिलेगा करोली जैसा लेकिन इस घड़ना ने निसे तूट से मन में घटास तो पैदा की है लोगों में अब हमारा काम यह है जो हम लोग जो आए हैं अपने मैंने वर साथी और की वही आप अगला खाम है उस चीज को रोकना कि जो अबाब पैदा हुआ है उसको किसी भी तरह से को रोका जाए उस लोग समाज में आगया है दोनों तरप से और आगया करके और सद्वावना को दुबारा कायम करें जो परंपरा है जनता की इसको कायम सबाब कोशिए अब कर दुब कोशवार लेकर आए हैं अब इसकोशै को बहुति तरहीं हो हैं अपक्यमंतले नेयुकशा जाना चाहिए नेंगे किया अब यह आगे की प्लानिंग आपकी है कि आप मुख्यमंत्री तक जेसा पौंचाएंग के या या जो आपको लगा किया लेकिन हमारा कहना है कि पूरे प्रदेश के ही लोगों से निवेदन है और नौजवानों से विशेश निवेदन है इस प्रदेश को शांती में बनाए रखें इसमें सद्भाव पैदा करें यहां कहीं कोई विखाव आये हैं उन विखावों को एट जुट करें फिर से ये हैं तो वो उप्योग होना बंद करेंगे और उप्योग होना बंद होना चाहिए तो हमारा तो कहना है कि हमारा जो सद्भाव का काम है उन निश्चित रूप से लोग उस पर आएंगे और यह काम बढ़ेगा क्योंकि इसके लावब दूसरा रास्ता नहीं जड़ाई दंगो सब्सक्राइब हो सकता है कि इसर बहुत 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 दंगवाद अभी जो हमारी प्रेनियर भी आयोगे है कि कुम से भी कि क्या कहना चाहिए कि कहना यह है कि आज लगने के बाद कुवा खुदा जाता है इसमें वक्त लगता है हमारा सबका आपका यह फर्ज हो कि आग लगे ही आग लगने के बाद जो नुक्सान होता है वह ही आपने सुना दुकाने घर जलते हैं लेकिन ऐसी विक्ता में दिल तूटते हैं और दिलों को कोई जोड़े हैं दिल ना तूटे हैं तो हमारे इस देश परदेश में करूली जीले में ऐसा वाता उड़ने जिससे दिल तूटने का माहोल ही पेदाने और वो आसान है दिल तोडने का माहोल पेदा करने नँना हो यह आसान है लेकिन आग लगने के बाद आग बुजाने के काम में समय लगता है ताकत लगती है और उसका बड़ा भाली खाम्याना हमें घुज़ना पुखता है आप लोगों से निवेदर है कि क्योंकि हम ने वहां ये उब्जव किया कि जो नेशनल मीडिया है वो इसको संसनी बना रहा है यहां तक भी कह रहा है कुछ मोति हो गई है कि तैसा नहीं हो गई है उसको वहां के लोगों ने आप जैसे भी जीवें लोगों को लोगों आप बस्त्रूप जो संभाव की जो टीम आई है इसका हर जद्में समागत किया पिलाज सोट में तो आक तो आप द्हानों को तिक दो हजार टीम ने केम भी लगा था शरमदान भी हुआ था तो ऐसे वाताओं होने से चाहे कि पहले यह आग कहीं लगे नहीं लगने के बाद आग घुजाने के लिए बड़ी ताकत की जर्वत है और उस आग को और जलाने के लिए और लोग दूसरे ताकत लगाते हैं इसलिए वाताओं ये हो कि आग लगे ही नहीं दिल तूचने का बाताओं बने ही नहीं ये हम सब को सोचना होगा क्योंकि हमारा देश हमारा परवेश इस चीज़ के लिए सुभिख्यात है पूरा देश राजस्थान की ये भक्ति और सक्ति और ख्वाजा की जमी को बड़ी आसा की नजर से देखता है यहां के सदभाव को गंगा जमनी कहजीब को पूरी दुनिया देखती है और अब अन्तिम ये कड़ी है अगर यहां कोई गंभीर घतना होती है तो वो पूरे देश के लिए खतरना साधिक हो सकते है लुक्ताब एक आफरी स्वाल आजका अबारा प्रिस कंप्रेंस का यह है कि एक इशू है जो उठाया जा रहा है नेशनल मीडिया के माध्यम से कि बहुत सारे लोग है जो पलाइन कर रहे हैं और वो जो है पलाइन पर मजबूर हुए हैं लोगों को निकाला जा रहा है क्या इस तरीकी की कोई बात आपकी वहां हुई कि किनी लोगों से या कोई बात आप पर सामने आए इस तरीकी की नहीं लोग बलाइन क्यों करेंगे वहां तो ऐसा माहुल है कि लोग गुते हुए हैं एक दूसरे में महले इस तरह से बने हुए हैं कि वहां सब मिले जुले हुए लोग हैं वहाँ जोगुं के अलग अलग महले नहीं यह जरूर है किसी मौलने में किसी वर्ट कि संख्याँ RICHARD कि कि मौलने में किसी वर्ट कि संक्याँHisाद लेकिन जैसे तो छे यह सबने को सवारहीimas हमको उसे रोपने की कोशिश करनी चाहिए एक बात मैं यहां गंदापुल के बारे में में कहना चाहता हूं कि कल जो रेली निकलने वाली है उसको पूरे प्रेम और सभाव के साथ निकलने दिया जाए लोगों से अपील की जाए मेरी आप लोगों के मात्यम से भी सारी जंता स शरीक हों और शांती बुर्वक गुजर जाएं किसी को आपकी वज़े से कश्ट ना हो इस बात की कोशिश करें और जो दर्शक हैं जो रास्ते में बैठे हुए लोग हैं या जो अन्ने वर्वों के लोग हैं वो भी शांती बुर्वक उनको गुजरने दें और उनके प्रशासन को चाहिए कि वो पहले से चेक कर ले कि इस तरह कि कोई चीज तो नहीं है और प्रिकॉश्च बहुत जरूरी है प्रिकॉश्च जहां नहीं लिए गए वहां पर आप रिकुश्च लिये जाएंगे तो गटना नहीं होंगी है सब्सक्राइब करोली जिले का नाम आता है कहां से तो हमारे जितने भी बाहर से आने वाले यात्री थे उसमें काफी जदा यात्री बाहर की कमी आई अपके बार अमने देखा कि करीब कहां 45-50 बसे जब डेली रोटन में चल पी ती आज 8-10 बसे रही है तो कहिना गें रोजगार को भी इसकी चीज का नुकसान हो यह जरसल आर्थिक नुकसान तो बहुत बड़ा है से यह सिर्फ यही नहीं है कि मेले का नुकसान हुआ है बलकि का आने वाले काफी समय तक लोगों के रोजगार प्रभावित रहेंगे और खुद इस मेले से दिले को हने वाली थी तो आर्थिक नुकसान तो हुआ है और उसका खमियादा सारे नागरिकों को भुगत नागरिकों कुछ सचे दर रहने चाहिए कि वैसी घठा है वह नहीं नादे सर एक चीज़ पूछना चाहिए मैं धान्मिक रेलिया निकलती है इस इवादत करने जो को जड़ाने के लिए किया जाना इस्तिमाल कैसरी इसमें सच्चाई है या नहीं कि दोनों समय दामे में यह ऐसे इनारे लगते हैं एक संगठन हमारे देश में ऐसा पनब गया है दुर्भाग यवश्ट कि जो शुरू से ही सांपरदाएक नफरतें फेलाने की कोशिश कर र चाहिए यह अत्यंत मुफता पूर्ण बात है इसको जो भी विर्थी सुनेगा वह सेगा ऐसा होता है कि एक ही वर्थ के लोग रहें किसी देश में और दूसरे वर्थ के लोग इना तो यह विचार जो है उनको सोचना चाहिए कि एसा विचार दे और सारे लोगों से प्रेम पूर्स है और जो सकता है वोई टना साही जैसे पिटलर किसी तना साही करना चाहरे हो यहाँ पर आम जंता को नुक्सान पहुचाने हो नहीं करो से बिल्कुर सार्भ होंने रहे सामराश्गा वाशिद्म का टूल है धर्म वो धर्म और धर्म को इस्तेमाल करके लोगों में दालता है और दोनों को इन दुसरे का दुशमन और दोनों को में जो नामों का गलत इस्तमाल करते chamado कुजीनी है अपने बंदनी है नारे लगाते हैं तो कोई किसी को ड़ाने के लिए ऐसा मैसुस कि लगता है बिल्कुल बिल्कुल ये बात है आखिर कर प्रता कब बंद होगी अगर ऐसी बात है तो बहुत ही निन्दनिय बात है ड्रेम और सब्वाओं का कारण बनने चाहिए हमारे जुलूस और रेलिया यह अगर तोड़ने का कारण बनते हैं तो इनको तत्काल सवाप्त कर देना चाहिए तत्काल बंद कर देना चाहिए जबकि आम पॉब्लिक कभी भी कोई दंगा करना नहीं चाहता है जो भारी आदमी होते हैं अपनी रोटी शेक कर चले जाते हैं लेकिन आम जंदा को इसको बहतना पड़ता है क्या रा APPLAUSE क्या करने- काम जंता तो प्रेम और सदवाव ही चाहती है एक चंद सवाथ इतथ होते हैं जो लोगों को बाटकर अपने सत्व के सित्झ करते हैं नुकात है ए मैसी जंटा के इसे निदा का नहाएiennent का मेरा मैसिज ही यह सारी जंता से मेरे सबसे मेरे अपिल है प्रेम और सवारत के साथ रहें कभी भी प्रेम को सोहारत को बिगड़ना ना दे एक दूसरे के प्रेश की जो दुचमन ना बजा हैं उन्हेवड ना बदे नमेश्ड करे साथ ही दुश्मन न बधे कि दन्रबास सर हमारे साथ जुननेक्ट लिए कि अब आपने देगा सदवाबना की जो टीम हमारी जैपरसाई है उन्होंने बड़े सच और सीरे सब्सक्राइब अब आपके नगरत बाटी जाए और पहरा हमारे जाएसे जुरू सब्सक्राइब नेकर ने तरह यहां पर आएज आयाब रेश्मेंस के भी महलिक है आप क्या कि नगेंगे तरह दूबाद दूबाद आपको और हमारे अगंकद जो महान है सब्सक्राइब अब आपके लोगा आए और मैं यह कहूंगा कि कल की जो हुँआरे लिये बहुत सब्सक्राइब निकलनी चाहिए तरह से पूरा से पूरा स्यूब करेंगे और हम समाद से भी हम प्रेक्शा करते हैं कि वह सालिंता से सज्जंता से जैसे कि हमारे अरुतर महमानों ने दिशन दिए अजिके परिदेश्टों में अर्ज करूँगा उनकी पालना उली चाहिए अच्छे मशोरे दिये हमारे जद साब में और मैं सभी सिंधी ने और हमारे दूसे निवारों में तो चूंकि यह हमारी जो संस्कृती है जो हमारी दरोला है वारी मिरासर पहें इसको ठेज दिए इसे बापिक्षा है तो बहुत बहुत धिन्यवाद शेवकने क्लेश बताने के लिए आगे मुंते हैं नहीं खबर के साथ जड़ा समय करके रहें हैं इसका जबाद करते हैं इसका नहीं जबता हैं